तो Chicken 65 बनाने के लिए हमें कड़ी पत्ता भी चाहिए और नींबू भी चाहिए, तो दोनों चीज़ें हमने तोड़ ली है। तो चलें आज की रेसिपी हम शुरू करते हैं। तो अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बिल्कुल Hyderabadi style chicken 65 की रेसिपी। थोड़ी सी ग्रेवी के साथ ये बनता है और खाने में बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगता है। तो चलें इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर chicken ले लेंगे, बोनलेस chicken लिया है, वन के जी chicken लिया है। इसमें हम टू टीस्पून यानी दो छोटे चम्मच पिसा हुआ अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। अब इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच वाइट विनेगर, सफ़ेद वाला सिरका इसमें डाल देंगे। एक छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे soya sauce, dark soya sauce डालेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे वन टीस्पून एक छोटा चम्मच रेड चिली सॉस, एक छोटा चम्मच इसमें डालेंगे ग्रीन चिली सॉस। अब इसमें डाल देंगे नमक, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दें। मैंने वन टीस्पून इसमें नमक डाला है। फिर इसमें हम डालेंगे one teaspoon black pepper powder, काली मिर्ची पाउडर डाल देंगे। वन टीस्पून हम इसमें डाल देंगे चाट मसाला पाउडर और वन टीस्पून हम इसमें डाल देंगे रेड चिली पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे और कश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर डालेंगे। नॉर्मल वाली भी आप डाल सकते हैं। एक अंडा हम इसमें डाल देंगे। फिर इसमें हम डालेंगे टू टेबल स्पून, दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर डालना बहुत ज़रूरी है, बाइंडिंग के लिए डाला है ताकि जब हम बोटियों को फ्राई करें तो इस पे से कोटिंग नहीं निकले। फिर थोड़ा सा रेड फूड कलर डाल देंगे कलर के लिए, आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं लेकिन कलर इसमें बहुत अच्छा आता है। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें हमने लेमन जूस भी डाला है, एक नींबू का रस डाला है, तो वाली क्लिप नहीं दिखाई मैंने आपको, लेकिन इसमें एक नींबू का रस भी डलेगा। अब इसे आधे से एक घंटे के लिए हम फ्रिज में रख देंगे। एक घंटे के लिए रख दें, लेकिन अगर आपको जल्दी से बनाना है तो आधे घंटे के लिए रख दें। एक घंटे हम इसे मैरिनेट करेंगे और उसके बाद इसे एक घंटे बाद हम इन सारी बोटियों को फ्राई कर लेंगे, डीप फ्राई करेंगे। तो अब इन सारी बोटियों को हम गोल्डन कलर होने तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और आप देख सकते हैं बोटियों पर से थोड़ी सी जो कोटिंग है वो उतरने लग गई है। वो इसलिए हुआ है क्योंकि कॉर्नफ्लोर इसमें थोड़ा सा कम था। अगर कॉर्नफ्लोर हम बराबर डालते तो इसमें से कोटिंग नहीं निकलती। तो अब हम जो सेकंड बैच इसकी फ्राई करेंगे उसमें हम थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर और डाल देंगे, उसके बाद इसे फ्राई करेंगे। और एक बार में जितनी बोटियाँ आएंगी उतनी ही हम फ्राई करेंगे, इसे ओवर क्राउड नहीं करेंगे। तो बस इसे हम फ्राई कर लेते हैं और इसे फ्राई करने के बाद हम दूसरी बैच भी डाल देंगे। तो तो chicken निकालने के बाद अब वापस से तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे, क्योंकि फर्स्ट बैच फ्राई करते हैं उसके बाद तेल थोड़ा सा ठंडा हो जाता है और एकदम से हम सेकंड बैच डाल देंगे ना तो फिर से वापस से कोटिंग निकलने लग जाएगी, क्योंकि तेल थोड़ा सा ठंडा हो जाता है। फिर उसमें हम ठंडे तेल में बोटियाँ डालेंगे तो डालते से ही कोटिंग निकलने लग जाएगी। तो पहले तेल को अच्छे से गर्म करेंगे वापस से और उसके बाद हम इसमें chicken डालेंगे।
तो जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा उसके बाद हम chicken डाल देंगे। तो बचा हुआ जितना chicken है वो सारा हम इसमें डाल देंगे। और अब इसमें मैंने थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर और डाला है, उसके बाद इन्हें फ्राई करा है, क्योंकि फर्स्ट वाली बैच में से कोटिंग निकलने लग गई थी, इसलिए मैंने जब सेकंड टाइम इसे फ्राई करा है तो इसमें मैंने एक चम्मच के करीब कॉर्नफ्लोर और डाला है। तो अब मैं आपको बताऊंगी, अब बिल्कुल भी इसमें से कोटिंग नहीं निकलेगी। तो अब आप देख सकते हैं इसमें से अब बिल्कुल भी कोटिंग नहीं निकल रही है और बोटियाँ बहुत अच्छे से फ्राई हो रही हैं। तो अगर कॉर्नफ्लोर थोड़ा सा कम हो जाता है, अगर कॉर्नफ्लोर की क्वांटिटी थोड़ी सी कम हो जाती है तो कोटिंग निकलने लगती है, क्योंकि बाइंडिंग कॉर्नफ्लोर की वजह से ही होती है। तो जितनी अच्छी सी बाइंडिंग होगी उतनी अच्छी सी कोटिंग होगी और फ्राई करते टाइम बिल्कुल भी नहीं निकलेगा मसाला। तो ये भी अच्छे से फ्राई हो गई हैं। अब इन्हें भी हम तेल में से निकाल कर रख लेंगे। तो chicken को हमने फ्राई करके रख लिया है। अब इसकी ग्रेवी हम बना लेते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए तेल ले लेंगे, तेल गरम करेंगे। उसके बाद हम इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन और बारीक कटा हुआ अदरक डाल देंगे। दो छोटे चम्मच लहसुन ले लेंगे और एक छोटा चम्मच अदरक ले लेंगे। और अब इसे दो से तीन मिनट के लिए हम फ्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे, हाई फ्लेम पर इसे फ्राई नहीं करेंगे। तो मीडियम फ्लेम पर इसे दो से तीन मिनट फ्राई करने के बाद इसमें हम डाल देंगे कड़ी पत्ता। हमने अभी जो शुरू में कड़ी पत्ता तोड़ा था ना, फ्रेश फ्रेश कड़ी पत्ता, वो डालेंगे। इसे अच्छे से पहले वॉश कर लिया था क्योंकि इस पर बहुत सारी मिट्टी लगी हुई थी। थोड़ा सा कड़ी पत्ता हम इसमें डाल देंगे। कड़ी पत्ता Chicken 65 में बहुत ज़रूरी होता है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे प्याज। तो एक बड़े साइज़ की प्याज थी, वो पूरी हम डाल देंगे और बिल्कुल फाइन चॉप करके प्याज को डालेंगे। अब प्याज को हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक इसमें हल्का सा गोल्डन कलर नहीं आ जाता, हल्का सा कलर चेंज नहीं हो जाता तब तक फ्राई करेंगे। ज़्यादा इसे फ्राई नहीं करना है, पूरा कलर इसका चेंज नहीं करना है। तो प्याज बस इसी तरीके से हमें फ्राई करना है। हल्की सी गोल्डन हो चुकी है प्याज और लहसुन अदरक, इससे ज़्यादा इसे फ्राई नहीं करेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे मैरिनेशन वाला मसाला, जिसमें हमने chicken को मैरिनेट किया था, वो मसाला थोड़ा सा बच गया था, तो इसे वेस्ट नहीं करेंगे, इसे भी हम ग्रेवी में डाल देंगे। तो सारा बचा हुआ मसाला हम डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे दही। तो आधा कप के करीब दही डालेंगे इसमें और दही को थोड़ा सा विस्क करके डालेंगे ताकि बिल्कुल भी लम्स नहीं रहे। दही डालने के बाद अब इसमें हम सारे सॉसेस डाल देंगे, जितने भी सॉस हैं वो सब डाल देंगे। तो सबसे पहले डालेंगे हम सोया सॉस, एक छोटी चम्मच हम डालेंगे इसमें सोया सॉस, एक छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे रेड चिली सॉस, फिर एक बड़ा चम्मच हम इसमें डाल देंगे टमाटो सॉस। तो बस इतने ही सॉसेस इसमें डालेंगे। ग्रीन चिली सॉस हम नहीं डालेंगे क्योंकि हमने मैरिनेशन में डाल दिया था, इसलिए अभी नहीं डालेंगे। फिर एक छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे red chilli powder, Kashmiri red chilli powder डालेंगे, आप नॉर्मल वाली भी डाल सकते हैं। कलर के लिए थोड़ा सा रेड फूड कलर डाल देंगे, ये ऑप्शनल है, लेकिन बहुत प्यारा कलर आता है और 65 में कलर जो आता है वो बहुत प्यारा लगता है। तो बोटियों में जिस तरह से कलर आएगा उसी तरीके से मसाले में भी आ जाएगा। तो पाँच मिनट मसाले को हम भूनेंगे और पाँच मिनट भूनने के बाद हम ग्रेवी में पानी डाल देंगे। तो ग्रेवी जितनी पतली रखनी है उस हिसाब से इसमें हम पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद अब इसमें हम एक बॉईल आने देंगे, एक उबाल आने देंगे। तो जब ग्रेवी में एक बॉईल आ जाएगा उसके बाद हम इसमें डाल देंगे कॉर्नफ्लोर वाली स्लरी।
तो एक छोटा चम्मच कॉर्नफ्लोर में मैंने थोड़ा सा पानी डालकर इस तरह से इसका पतला सा घोल बना लिया है, इसकी स्लरी बना ली है। इसे भी हम इसमें डाल देंगे। इससे क्या होगा, जो ग्रेवी होगी वो थिक हो जाएगी, गाढ़ी हो जाएगी। ग्रेवी को थिक करने के लिए इसे डाली जाती है। फिर इसमें हम डाल देंगे नमक। शुरू में हमने नमक इसमें नहीं डाला था, तो अभी हम आधी छोटी चम्मच नमक डाल देंगे। आधी छोटी चम्मच हम इसमें डाल देंगे ब्लैक पेपर पाउडर। और अब इसे एक बार चम्मच से चलाकर अच्छे से हम सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और वापस से अब मसाले में एक बॉईल आने देंगे, उबाल आने देंगे। तो जब इस तरह से एक उबाल आ जाएगा और आप देख सकते हैं कलर कितना प्यारा आया है मसाले में, तो जब उबाल आ जाएगा इसमें, तब इसमें हम फ्राई की हुई चिकन के पीसेस जो हमने चिकन फ्राई करके रखा था वो डाल देंगे। जैसे साथ इसमें हम डाल देंगे हरी मिर्चें, दो टुकड़ों में काट कर हम हरी मिर्चें इसमें डाल देंगे। चम्मच चलाकर एक बार हम बोटियों को मसाले में अच्छे से मिक्स कर देंगे। लास्ट में भी हम इसके ऊपर थोड़ा सा कड़ी पत्ता और डालेंगे और इस टाइम कड़ी पत्ते को हम काट कर डालेंगे इस तरह से। कड़ी पत्ता डालने के बाद इसे हम चिकन में अच्छे से मिला देंगे और अब इसे हम कवर कर देंगे। कवर करके अब इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए लो फ्लेम पर हम पकने देंगे। और आप चाहें तो इस टाइम थोड़ा सा पानी डालकर इसे कवर करके रख सकते हैं। अगर आपको लगे नीचे चिपकने लग जाएगा तो थोड़ा सा पानी डालकर उसके बाद इसे रख दें 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर और बीच बीच में इसे चम्मच से हम चलाते रहेंगे। तो 10 मिनट हो गए इसे रखे हुए। तो मज़ेदार सा Chicken 65 बनकर तैयार है और आप देख सकते हैं बोटियाँ अभी मसाले में कितने अच्छे से कोट हो गई हैं। तो इसे अब हम सर्व कर लेंगे। इसे ऐसे भी आप सर्व कर सकते हैं, नान के साथ या पराठे के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। तो मज़ेदार सा हमारा 65 बनकर तैयार है। तो आप इसे इंजॉय करें, ऐसे इंजॉय करें या चपाती, नान, पराठे किसी के साथ भी आप इसे सर्व करें। तो आई होप आपको रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर कर दीजिएगा। So thank you for watching this video. अल्लाह हाफिज़।